देखिए, मैं आप लोगों के साथ हेयर ग्रेइंग से रिलेटेड इतनी सारी वीडियो शेयर करती हूँ, हेयर लॉस से रिलेटेड इतनी सारी वीडियो शेयर करती हूँ, क्योंकि वो सब मेरा अपना एक्सपीरियंस है। देखिए, मैं बहुत छोटी थी तभी मेरे बाल बहुत सारे सफ़ेद होना शुरू हो गए थे और हमेशा मैं अपने बालों को, सफ़ेद बालों को हीना लगा के छुपाया करती थी। जैसे कि आप मेरे बाल देख रहे हैं, पिछले दो महीने से हीना मैंने नहीं लगाया है अपने बालों में, लेकिन आपको एक बाल भी सफ़ेद नज़र नहीं आ रहे होंगे, है ना। तो, तो मेरे बाल जिस तरीके से सफ़ेद होना शुरू हो रहे थे, मुझे ऐसा लगता था, बहुत सारे लोग बोलते भी थे कि 20 साल तक जाते जाते तुम्हारे सारे बाल सफ़ेद हो जाएंगे, ऐसा लग रहा है, क्योंकि तेरह चौदह साल की थी तभी से मेरे बहुत सारे बाल, तेरह चौदह साल भी नहीं, शायद मैं बारह साल की थी तभी से मेरे बाल सफ़ेद होना शुरू हो गए थे। और सफ़ेद बालों को ना मैं उखाड़ दिया करती थी ताकि दिखे ना। मैं बहुत छोटी थी, इस एज में किसी के बाल सफ़ेद नहीं होने चाहिए। तो जो प्रीमेच्योर हेयर ग्रेइंग की शिकायत है ना, उसको आप रिवर्स कर सकते हैं। हालांकि ये सोच के मैंने अपना हेयर केयर शुरू नहीं किया था कि मेरे बाल जो सफ़ेद हैं वो काले हो जाएंगे, बस मैं अपने बालों में हीना लगा के उन्हें कवर कर लिया करती थी। लेकिन एक टाइम ऐसा आया था जब मेरा बहुत हेयर लॉस हो रहा था, तब मैंने प्रॉपर हेयर केयर और प्रॉपर डाइट लेना शुरू किया, तो उससे मेरा हेयर लॉस तो स्टॉप हुआ ही, साथ ही साथ जो मेरे सफ़ेद बाल थे वो रिवर्स होना शुरू हो गए। तो आज की वीडियो में जो रेमेडी मैं शेयर करने वाली हूँ, कोई डाई indigo हीना नहीं है, लेकिन आपके बाल जो समय से पहले सफ़ेद हो गए हैं उनको ये रिवर्स करने का काम करती है, अगर समय रहते आप इन्हें फॉलो करना शुरू कर देते हैं तो। नमस्कार, मैं हूं गरिमा और स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पे। मैं इस तरीके की बहुत सारी हेयर, स्किन और हेल्दी हेल्दी डाइट से रिलेटेड वीडियो शेयर करती हूँ, जिन्हें अगर आप फॉलो करेंगे तो आपको डेफिनेटली अच्छा रिजल्ट मिलेगा। इस तरीके की बहुत सारी वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन को प्रेस करिएगा ताकि आपसे मेरी कोई भी वीडियो मिस ना हो जाए। अब चलिए बिना किसी देरी के वीडियो शुरू कर लेते हैं।
जैसे कि मैंने स्टार्टिंग में ही बताया कि हमारी डाइट का हेल्दी होना बहुत ज़रूरी है। खुद मैंने भी हेल्दी डाइट फॉलो किया था अपने बालों को ट्रांसफॉर्म करने के लिए और अभी भी मैं हेल्दी डाइट को फॉलो करती ही हूँ। तो सबसे पहले हेल्दी सा ड्रिंक मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ। इस ड्रिंक को बनाने के लिए आपको लेना है भृंगराज। भृंगराज एक बहुत ही पावरफुल आयुर्वेदिक हर्ब है, लेकिन इसके अंदर मेडिसिनल प्रॉपर्टीज़ के अलावा बहुत सारे इसेंशियल न्यूट्रिएंट्स भी होते हैं जो हमारे बालों के लिए कमाल के होते हैं। तो आपको क्या करना है, भृंगराज लेना है। अगर आप इसका पाउडर ले रहे हैं तो एक चम्मच पाउडर लीजिए। इस तरीके का ड्राई फॉर्म में भृंगराज अगर आपके पास है तो उसको सबसे पहले अच्छे से वॉश कर लीजिए, उसके बाद इसका इस्तेमाल करिएगा। इसका बेसिकली हम लोग ड्रिंक बनाने वाले हैं और इसका ड्रिंक बनाना बहुत ही आसान है। इसके अंदर विटामिन ई और विटामिन डी भी पाया जाता है, बहुत सारा एंटीऑक्सीडेंट होता है। आमतौर पे हमारी बॉडी में जब विटामिन डी की कमी होती है तो उससे हमारे बाल समय से पहले सफ़ेद भी हो जाते हैं, झड़ने भी लगते हैं। अगर आप इसको कंज्यूम करते हैं, मतलब भृंगराज को कंज्यूम करते हैं, तो विटामिन डी भी आपको मिलने वाला है अदर इसेंशियल न्यूट्रिएंट्स के साथ साथ।
आयरन और प्रोटीन का भी ये बहुत ही अच्छा सोर्स है। तो आपको क्या करना है, इसको सबसे पहले अच्छे से वॉश कर लेना है। उसके बाद इसमें एक कप के बराबर पानी डालना है और इसे गैस पे रख दीजिए, अच्छे से बॉयल कर लीजिए। अभी आप देख सकते हैं अच्छा सा बॉयल आ गया है, तो दो मिनट के लिए और धीमी आंच पे पका लीजिए। फिर उसके बाद हम लोग इसे स्ट्रेन करेंगे, ठीक है। ये बेसिकली भृंगराज की चाय है जो कि हमारे बालों के लिए कमाल की है। तो इसे स्ट्रेन कर लीजिए और जब ये ठंडा हो जाता है तो एक ही बार में पी जाइए। बहुत टेस्टी नहीं है और बहुत ख़राब भी नहीं है, बस ठीक ठाक है। तो आपको इसे कंज्यूम करना है कितने दिनों तक, इस बात का बहुत ही ध्यान रखने की ज़रूरत है। रेगुलरली अगर आप इसे कंज्यूम कर रहे हैं तो पंद्रह दिन लगातार कंज्यूम करिए, पंद्रह दिन का गैप दीजिए, फिर पंद्रह दिन अगर आप चाहें तो आंवला कंज्यूम कर सकते हैं, पंद्रह दिन का गैप दीजिए, पंद्रह दिन फिर भृंगराज कंज्यूम कर सकते हैं, या फिर कुछ और लड्डू वगैरह खा रहे हैं आप तो उसको कंटिन्यू कर सकते हैं। इस तरीके से मतलब हमेशा लगातार ही नहीं कंज्यूम करना है, गैप देना बहुत ज़रूरी है। अब मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ ओवरनाइट हेयर सीरम जो आपके बालों के लिए कमाल का है। इसे लगाना बहुत आसान है, बालों के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। तो इसमें मैंने क्या किया, मैंने थोड़ा सा तो चाय बनाने के लिए छान लिया था, बाकी जो चीज़ें बची हैं उनमें चार चम्मच के बराबर कलौंजी सीड आपको डालना है। कलौंजी सीड हमारे बालों को काला बनाने में कमाल की होती है, प्रीमेच्योर हेयर ग्रोइंग को ट्रीट करती है, साथ ही साथ हमारे बालों को जल्दी से रिग्रो करने का काम भी करती है। अभी इसमें थोड़ा सा पानी भी आपको डाल देना है क्योंकि इसमें कुछ और भी इंग्रेडिएंट हम लोग ऐड करने वाले हैं। इसमें एक ओवरनाइट सीरम भी मैं शेयर करूंगी, उसके साथ साथ मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ एक बहुत ही अच्छा सा मॉइस्चराइजिंग हेयर मास्क जो आपके बालों को डीपली नरिश और कंडीशन करने का काम करता है। तो अभी क्या करना है, इसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ आपको ऐड करनी है और ये है मोरिंगा की लीव्स। मोरिंगा की लीव्स ड्राई फॉर्म में या फिर पाउडर फॉर्म में भी आप यूज़ कर सकते हैं, फ्रेश भी ले सकते हैं। मोरिंगा की पत्तियां हमारे बालों के लिए कमाल की होती हैं और आजकल मोरिंगा को, जब मोरिंगा के गुणों के बारे में जब से पता चला है तब से मोरिंगा को सुपर फूड की तरह कंसीडर किया जाता है। मोरिंगा की चाय भी बनाना मैं, मैंने आप लोगों को बताया है, कई वीडियो में बताया है। तो अगर आप चाहें तो मोरिंगा की पत्तियों को कंज्यूम भी कर सकते हैं। मोरिंगा हमारे बालों के लिए कमाल का होता है, हमारे बालों को जल्दी से सफ़ेद नहीं होने देता और साथ ही साथ लंबे समय तक काला बना के रखता है। उसके बाद इसमें मैंने ड्राई तुलसी की पत्तियों को भी ऐड किया। तुलसी की जो पत्तियां होती हैं ना, हमारे बालों को समय से पहले सफ़ेद होने नहीं देती हैं, साथ ही साथ एंटीऑक्सीडेंट का खजाना होती हैं ये, जो हमारे प्रीमेच्योर हेयर ग्रोइंग को ट्रीट करके बालों को लंबे समय तक काला बनाती हैं। साथ ही साथ डैंड्रफ हो गया, ये सारी चीज़ें हो गई, किसी भी तरीके का जैसे इन्फेक्शन हो गया स्कैल्प में, उन सारी चीज़ों को बहुत जल्दी ख़त्म करने का काम करती है। अभी इसको स्ट्रेन कर लेना है। जब ये पूरी तरीके से ठंडा हो जाता है तब इसमें फाइव या फिर टेन ड्रॉप्स के बराबर रोज़मेरी एसेंशियल ऑयल ऐड कर सकते हैं आप। इसकी जगह लेवेंडर एसेंशियल ऑयल का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, लैंग लैंग एसेंशियल ऑयल भी आप यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मुझे लैंग लैंग ऑयल की जो खुशबू होती है बिल्कुल भी पसंद नहीं है, इसलिए मैं प्रीफर करती हूँ रोज़मेरी या फिर लेवेंडर एसेंशियल ऑयल। हालांकि बालों को रिग्रो करने में जो रोज़मेरी हर्ब होती है कमाल की होती है, रोज़मेरी एसेंशियल ऑयल भी कमाल का होता है, इसीलिए मैंने यहाँ पे रोज़मेरी एसेंशियल ऑयल इसमें ऐड किया। अच्छे से इन सारी चीज़ों को मिक्स कर लीजिए। अब इसे अपने स्कैल्प में ही आपको लगाना है, क्योंकि इसका काम आपके हेयर फॉलिकल्स और स्कैल्प में है। बालों की लेंथ में इसका कोई काम नहीं है, ये कोई डाई नहीं है, हेयर मास्क नहीं है, तो ये आपके बालों में कुछ खास नहीं करेगा। सिर्फ स्कैल्प में ही इसका काम है, तो स्कैल्प में ही लगाइएगा। बहुत थोड़ा थोड़ा, ज़्यादा मात्रा में इसे लगाने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। लगा के छोड़ दीजिए, इसे वॉश भी नहीं करना। अब देखिए ये जो हमारी बची हुई चीज़ें हैं इन्हें क्या करना है कि ट्रांसफ़र करना है लोहे के कढ़ाई में। देखिए लोहे के बर्तन में ट्रेडिशनल रेमेडीज़ बनती हैं, क्योंकि इनके अंदर हेयर डार्कनिंग प्रॉपर्टी होती है जो हमारे बालों को नेचुरल तरीके से काला बनाने में, मोस्ट इम्पॉर्टेंटली हमारे बालों को लंबे समय तक काला बना के रखने में बहुत हेल्प करती हैं। इसीलिए लोहे की कढ़ाई में इन सारी चीज़ों को ट्रांसफ़र कर दीजिए। थोड़ा सा और इसमें पानी डाल दीजिए। इसमें पांच आपको लौंग ले लेनी है। लौंग हमारे स्कैल्प में तुरंत ब्लड फ्लो बूस्ट करता है, जिससे कि हेयर ग्रोथ प्रमोट होता है। पावरफुल एंटीऑक्सीडेंट होता है इसके अंदर, जो हमारे बालों को समय से पहले सफ़ेद नहीं होने देता, साथ ही साथ हमारे स्कैल्प से डैंड्रफ वगैरह को ख़त्म भी करता है। अब इसमें आपको डालना है ड्राई कोकोनट। फ्रेश कोकोनट का भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं, नो प्रॉब्लम। कोकोनट के अंदर बहुत सारा नेचुरल ऑयल होता है जो हमारे बालों को और हेयर क्यूटिकल को बहुत ही अच्छे से नरिश करने का काम करता है, डैमेज बालों को रिपेयर भी करता है और बालों को बहुत ही अच्छे से मॉइस्चराइज भी करता है। देखिए मेरे बाल ड्राई और डैमेज टाइप के हैं, क्योंकि मेरे बालों की जो पोरोसिटी है हाई है, तो मैंने अपने बालों की पोरोसिटी को मेंटेन किया है। मतलब मेरे बालों की क्वालिटी पहले अगर आप देखेंगे बिल्कुल भी अच्छी नहीं थी, लेकिन लगातार रेमेडीज़ का यूज़ करने की वजह से मेरे बालों का जो टेक्सचर है काफ़ी इम्प्रूव हो चुका है। अब इसमें क्या करना है, आपको डालना है फाइव टेबल स्पून के बराबर फ्लैक्स सीड। फिर उसके बाद मैंने यहाँ पे थ्री टी स्पून के बराबर डाला है फेनुग्रीक सीड। फेनुग्रीक सीड डालने से इसका टेक्सचर बहुत ही अच्छा हो जाएगा, जो कि बहुत ज़रूरी है इसका टेक्सचर अच्छा होना। बहुत ही लिक्विड अगर हेयर मास्क बनेगा ना तो उसे आप लगा के रख नहीं पाएंगे, इसीलिए हेयर मास्क में मैं ज़रूर डालती हूँ फेनुग्रीक सीड, ताकि हमें बहुत ही अच्छा सा एक हेयर मास्क मिल जाए जिसके अंदर कंसिस्टेंसी हो, मतलब थिक हो थोड़ा सा, ऐसा नहीं हो कि बिल्कुल पानी जैसा है जिसे हम लगा के रख ही नहीं पा रहे हैं। तो इसमें मैंने और थोड़ा सा फ्लैक्सीड डाल दिया है। अब इन सारी चीज़ों को हमें भिगो के ओवरनाइट छोड़ देना है, ठीक है। ओवरनाइट छोड़ दीजिए, नेक्स्ट मॉर्निंग आपको ग्राइंड करना है ग्राइंडर में और अच्छे से इसे स्ट्रेन कर लेना है। नेक्स्ट मॉर्निंग आप देखेंगे ना पानी का कलर भी चेंज हो गया है और जो फ्लैक्स सीड है इसने अपना जेल भी रिलीज़ करना शुरू कर दिया है। फ्लैक्स सीड के अंदर जो जेल होता है वो हमारे बालों को बहुत सारा बेनिफिट देता है। इसके अंदर न्यूट्रिएंट तो होते ही हैं, एंटीऑक्सीडेंट्स भी होते हैं जो हमारे बालों के लिए कमाल के होते हैं। साथ ही साथ फ्लैक्ससीड के अंदर जो जेल है ये हमारे डैमेज बालों को रिपेयर करता है, स्प्लिट एंड की जो शिकायत है उसको ख़त्म करता है, फर्दर डैमेज से हमारे बालों को प्रोटेक्ट करके भी रखता है। तो इन सारी चीज़ों को ग्राइंडर में डाल के अच्छे से ग्राइंड कर लेना है। फिर इसे मसलिन क्लॉथ की हेल्प से अच्छे से स्ट्रेन भी कर लेना है ताकि जो पार्टिकल्स, चंक्स, रेजिड्यू हैं सारे बहुत ही अच्छे से निकल जाएं जब हम अपना हेयर वॉश करें। तो अगर इसे स्ट्रेन नहीं करेंगे आप ना तो फिर आपके बाल क्लीन ही नहीं होंगे, इसीलिए बहुत ज़रूरी है कि आप इन्हें अच्छे से स्ट्रेन कर लो। अभी आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छा सा कंसिस्टेंसी वाला हेयर मास्क हमारा बन के तैयार हो गया। फेस मास्क नहीं है ये, इसे फेस पे बिल्कुल भी नहीं लगाना है, सिर्फ हेयर में लगाना है। तो आपको क्या करना है, ग्लव्स लगा लेना है और अच्छे से पूरे स्कैल्प में, पूरे बालों की लेंथ में लगाना है। जब भी लोहे के बर्तन में आप कोई भी हेयर मास्क बना रहे हो, अगर आप वैसे ही लगाएंगे अपने पूरे हाथों से तो आपके पूरे जो नाखून है ना ख़राब हो जाएंगे, इवन उंगलियां भी गंदी दिखती हैं। तो इसीलिए ग्लव्स पहनना बहुत ज़रूरी है। और वीडियो को स्किप मत करिएगा, मैं आप लोगों को अपने बालों में इसका रिजल्ट भी दिखाऊंगी। मैंने कई बार आप लोगों को बताया कि मेरे बालों की जो पोरोसिटी थी, पहले की वीडियो में आप जाके देखेंगे तो आपको दिखेगा भी, बहुत ही गंदा है मेरे बालों का पोरोसिटी, मतलब हाई है। हाई पोरोसिटी के जितने भी लोग होते हैं सबके बाल ऐसे ही होते हैं, उड़े उड़े से ऐसे लगते हैं कि बहुत ड्राई हैं, डैमेज्ड हैं, लेकिन पोरोसिटी सबके बालों की अलग अलग होती है। लेकिन मेरे बालों की पोरोसिटी आप देख सकते हैं काफ़ी इंप्रूव हो चुकी है।
और
ये सब कुछ पॉसिबल हुआ है सिर्फ नेचुरल रेमेडीज़ का यूज़ करने से। मैंने अपने बालों में कुछ भी नहीं किया है आज तक और इसी वजह से शायद मेरे बाल बचे हुए हैं। अगर आप जाके पार्लर में केराटिन ट्रीटमेंट, स्मूथनिंग, कलरिंग, तरह तरह की चीज़ें कराते हैं ना, तो उससे हमारे बाल डैमेज होते हैं। और आप मेरे बालों का कलर देखिए, Intense Black है। मेरे जितने भी प्रीमेच्योर वाइट हेयर्स थे रिवर्स तो हुए ही, और साथ ही साथ अब मेरे बाल जो हैं वो बहुत ही स्लो स्पीड से कभी-कभी एक दो सफ़ेद दिखते हैं। अगर मैं इन सारी चीज़ों का यूज़ ना करती तो अभी तक पता नहीं मेरे 50% 60% तक बाल सफ़ेद हो गए होते जिस स्पीड से सफ़ेद हो रहे थे। तो देखिए, हेयर ग्रेइंग को कंट्रोल करने के लिए आप इन नेचुरल रेमेडीज़ का यूज़ कर सकते हैं। नेचुरल हेयर ग्रेइंग एक नेचुरल प्रोसेस है, मतलब मैच्योर हेयर ग्रेइंग एक नेचुरल प्रोसेस है, उसे आप स्टॉप नहीं कर सकते, लेकिन रिड्यूस ज़रूर कर सकते हैं इन नेचुरल रेमेडीज़ की बदौलत। तो इन सारी चीज़ों को अगर आप फॉलो करते हैं अलॉन्ग विद हेल्दी डाइट तो डेफिनेटली आपके बाल लंबे, घने, मजबूत भी होते हैं और लंबे समय तक काले भी बने रहते हैं।
हाल ही में मैंने अपने यूट्यूब चैनल पे एक बहुत ही अच्छा सा बायोटिन पाउडर शेयर किया है जो आपके बालों को मजबूत बनाने का काम करता है। अगर आपने इस वीडियो को मिस कर दिया है तो यहाँ पे क्लिक करिए और अभी आप इस वीडियो को देख लीजिए। ये थी मेरी आज की वीडियो, उम्मीद है आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करिएगा, जहाँ जहाँ आप शेयर कर सकते हैं शेयर भी करिएगा। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।